सभी विद्यार्थियों को राम राम। मैं हूं पी के वैद्य। स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आठ सितंबर को जो आयुर्वेदा नर्सिंग का एग्ज़ाम हुआ है, यूपी पीएससी के द्वारा कराया गया है, उस एग्ज़ाम का पेपर जो आयुर्वेदा का सब्जेक्ट का है वो मैं प्रश्न पत्र जो है इसमें सॉल्व कराऊंगा। तो जो विद्यार्थी नर्सिंग का एग्ज़ाम दिए हैं वो भी अपने प्रश्नों के उत्तर को मिला लेंगे, और जो विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं, परीक्षा देने वाले हैं, वो भी मिला लेंगे। आयुर्वेदा फार्मासिस्ट की जो तैयारी कर रहे हैं वो भी प्रश्नों को उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है, स्टाफ नर्स के लिए भी इम्पोर्टेंट है, सभी विद्यार्थियों के लिए, आयुर्वेदा के विद्यार्थियों के लिए ये इम्पोर्टेंट प्रश्न होगा, क्योंकि आयोग के द्वारा पूछे गए प्रश्न हैं, सिलेक्टेड प्रश्न होते हैं। तो प्रश्न नंबर जो, क्योंकि पचास से पहले वाले जो प्रश्न होते हैं उसमें आपका सब्जेक्टिव होता, सब्जेक्टिव नहीं होता है, उसमें आपका होता है जीके, रीजनिंग, जीएस, मैथ, ये सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। लेकिन इक्यावन से जो आपका शुरू हुआ है ये आपका जो है सब्जेक्टिव है। तो सब्जेक्टिव में इक्यावन नंबर प्रश्न देखेंगे। पहला प्रश्न है दंत को माना है। प्रश्न नंबर इक्यावन, दंत को माना है, तो इसका ये विकल्प सही होगा, रुचकास्ति बोला जाता है, टिक कर लेंगे। यमल गर्भ का कारण है, यमल गर्भ का क्या कारण होगा? तो पूर्व जन्म के कर्म एवं वायु, ये वाला विकल्प आपका सही होगा, यानी कि बी विकल्प आपका करेक्ट होगा, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर तिरेपन देखेंगे, संजीवनी वटी में कौन सा विष द्रव्य होता है? कौन सा विष द्रव्य होता है? विषघ्न द्रव्य कौन सा होता है? तो इसमें होता है वत्सनाभ और भल्लांतक, ये दोनों होता है। तो इसमें आपका विकल्प जो सही हो रहा है ये और बी दोनों वाला विकल्प आप टिक कर लेंगे, ये करेक्ट बनेगा, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर चौवन देखेंगे, इसमें दिया है कि चरकानुसार पुंसवन संस्कार किस ऋतु में किया जाना चाहिए? तो जो पुष्य नक्षत्र होता है इसमें किया जाए तो बहुत बढ़िया रहता है, इसीलिए आपका बी विकल्प सही हो रहा है, टिक कीजिए विद्यार्थी। और जो विद्यार्थी परीक्षा दिए हैं वो भी मिलाते चलेंगे साथ साथ, और अपना देख लेंगे कि आपका कितना स्कोर बन रहा है। प्रश्न नंबर पचपन, वरा किसका पर्यायवाची है? वरा जो होता है किसका पर्यायवाची है? तो ये है त्रिफला। त्रिफला को वरा भी कहा जाता है। हरड़ वहेड़ आंवला जो होता है, हरितकी विभीतकी अमिलकी जो होता है, इसे वरा वे नाम से भी जाना जाता है। प्रश्न नंबर सत्तावन देखेंगे विद्यार्थी, इसमें दिया है अस्पताल के वार्ड में बिस्तरों के मध्य कितना अंतर बताया गया है? तो इसमें जो है दो से तीन मीटर वाला विकल्प आपका सही होगा।
प्रश्न नंबर 57, किस ऋतु में दिवा स्वप्न वर्जित है? हेमंत, शिशिर, बसंत, ग्रीष्म, तो कौन सा होगा? तो सभी ऋतुओं में दिवा स्वप्न वर्जित है, केवल जो है ग्रीष्म ऋतु को जो है छोड़ के। तो इसमें क्या होगा? ग्रीष्म ऋतु में जो आएगा ये आएगा आपका फल वर्ग में, इसे टिक कर लेंगे विद्यार्थी। प्रश्न नंबर 59 देखेंगे, इसमें दिया निम्न में से कौन सा मापदंड बिशप स्कोर में सम्मिलित नहीं है? तो भ्रूण हृदय गति, गर्भाशय ग्रीवा का फैलाव, गर्भाशय ग्रीवा की स्थिरता, तो इसमें जो स्टेशन है यही आपका जो है सम्मिलित नहीं है और बाकी चीज़ें सम्मिलित हैं, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न निम्न में से कौन सी औषधियाँ नई नई ग्रहण नहीं की जाती? तो इसमें जो पिपली और वायविडंग है इसे जो है नया नहीं ग्रहण करना चाहिए, इंपॉर्टेंट है, नोट करें विद्यार्थी। स्थिति देखेंगे, आयुर्वेदा अनुसार मातृ दुग्ध के अभाव में शिशु को देना चाहिए, बकरी और गाय का दूध देना उचित होता है, टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर 64 देखेंगे, जो संयोग एवं विभाग का कारण हो एवं द्रव्य में आश्रित हो उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या कहते हैं विद्यार्थी बता देंगे, उसे क्या कहते हैं? द्रव्य में आश्रित हो उसे क्या कहेंगे? कर्म कहेंगे। प्रश्न नंबर इसका जो है बी सही होगा। प्रश्न नंबर 65 देखेंगे, सुश्रुतानुसार रक्त का गुण होता है। सुश्रुत के अनुसार रक्त का गुण क्या होता है बता दें विद्यार्थी। सुश्रुत के अनुसार रक्त का गुण जो होता है उष्ण एवं मधुर होता है, टिक कर लेंगे विद्यार्थी। प्रश्न नंबर 66 देखेंगे, निम्न इसमें दिया हुआ है कि निम्नलिखित में से कौन सा गर्भ धारण सामग्री का भाग नहीं है? तो इसमें जो है आपका रक्त वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर 67 देखेंगे, मेरु तंत्रिका स्पाइनल नर्व की कुल संख्या कितनी है? तो इकतीस जोड़े होती हैं, इसे टिक कर लेंगे विद्यार्थी। पवित्र विश्व मनुष्य का दिन वर्णन दिनचर्या के लिए प्रयुक्त हुआ है, तो ये इसमें बी विकल्प सही होगा, स्नान वाला जो होता है पवित्र वाला, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर देखेंगे, ब्लड स्मीयर में निम्न में से कौन सा एंटीकोगुलेंट उपयोग नहीं किया जाता? तो इसमें जो हिपेरिन वाला विकल्प है बी वाला, यही सही होगा, इसे टिक कर लेंगे। प्रश्न नंबर 70 देखेंगे, इसमें दिया है क्षेप्ता बहिर्मला नाम अधोलिखित में किसका कार्य है? किसका है भैया? बहिर् मलानाम जो है क्षेप्ता बहिर्मला नाम किसका कार्य है? रक्त, पित्त, कफ, वात किसका होगा बता दें विद्यार्थी। रक्त वाला यही आपका जो है विकल्प सही हो जाएगा, इसे टिक कर लीजिए। दिया है कि अस्पताल में उपार्जित संक्रमण को कहा जाता है, तो इसका सी विकल्प सही होगा, नोसोकोमियल संक्रमण, इसे टिक कर लेंगे विद्यार्थी। प्रश्न नंबर 72 देखेंगे, इसमें दिया है कि फैलोपियन ट्यूब की लंबाई होती है, फैलोपियन ट्यूब की लंबाई कितना होती है विद्यार्थी बता देंगे, कितना सेंटीमीटर होती है? 10 सेंटीमीटर, 7 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर या 5 सेंटीमीटर। कितना सेंटीमीटर होता है फैलोपियन ट्यूब की लंबाई बतावें विद्यार्थी, फटाफट बता दीजिए। 7 सेंटीमीटर कितना होगा? बी विकल्प 7 सेंटीमीटर होता है, टिक कर लीजिए विद्यार्थी।